खूंटी जिले के मारंगहादा थाना क्षेत्र अंतर्गत एक व्यक्ति की लाठी डंडे से पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जबकि खूंटी थाना क्षेत्र अंतर्गत एक विद्यार्थी की तालाब में डूबने से मृत्यु हो गई। कर्रा निवासी एक व्यक्ति की कुआं में डूबने से मृत्यु हो गई। नमस्कार, आप देख रहे हैं jharkhand today और मैं हूं गुंजन कुमार। बताते चले कि खूंटी जिले अंतर्गत आज तीन अलग अलग घटनाओं में तीन लोगों की मृत्यु हो गई। घटना की बात करें तो पहला घटना मारंगहादा थाना क्षेत्र की है, जहां सोमा मुंडा उम्र लगभग 45 वर्ष, पिता मंगू मुंडा, ग्राम बुरुहातू, थाना मारंगहादा, जिला खूंटी को कुछ अज्ञात लोगों द्वारा लाठी डंडे से पीटा गया। से इलाज के लिए खूंटी ले जाया जा रहा था, जहां इलाज के लिए ले जाते ले जाने के क्रम में रास्ते में ही उनकी मृत्यु हो गई। वहीं अगर बात करें तो खूंटी के हुटुबदाग स्थित एक तालाब में डूबने से एक विद्यार्थी की मृत्यु हो गई। बताते चले कि सेम होरो उम्र लगभग चौदह वर्ष, पिता मुनुरैन होरो, ग्राम सेरेंगडी, थाना खूंटी, जिला खूंटी का रहने वाला था, जो खूंटी के ही पिपराटोली में एक निजी संस्थान में नवोदय विद्यालय परीक्षा में प्रवेश हेतु परीक्षा की तैयारी कर रहा था, जहां से आज अपने दोस्तों के साथ वो निकला और तालाब में नहाने के लिए चला गया था, जहां नहाने के क्रम में डूबने से उनकी मृत्यु हो गई। वहीं अगर तीसरी घटना की बात करें तो रानिया थाना क्षेत्र के ग्राम कर्रा बड़का टोली, थाना रानिया, जिला खूंटी का मुकुल सिंह मुंडा नाम का एक व्यक्ति जो नशे के हालत में था और इस हालत में वो कुएं में गिर गए थे, जिसके बाद कुएं में पानी में डूबने से उनकी मृत्यु हो गई। तो इस प्रकार से खूंटी जिले अंतर्गत आज अलग अलग थाना क्षेत्रों में तीन अलग अलग घटनाओं के तहत तीन लोगों की मृत्यु हो गई। तो खूंटी जिले की खबरों के लिए जुड़े रहिए jharkhandtoday के साथ और देखते रहिए खूंटी जिले की खबरें।